Hello friends, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu I A S. तो फ्रेंड्स, जैसे कि हमारी जो सीरीज़ चल रही थी, जो डेली हम यूट्यूब पे वीडियोस डाल रहे हैं, शेड्यूल आपके पास अवेलेबल है। अगर अभी तक आपको शेड्यूल के बारे में नहीं पता है या फिर आप पहली बार अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर आए हैं तो शेड्यूल आपको अवेलेबल रहेगा हमारे कम्युनिटी पोस्ट पर। यूट्यूब का अगर आप हमारा चैनल खोलेंगे abhipedia का, तो वहाँ पर आपको एक कम्युनिटी पोस्ट मिलेगा जिसमें हमारा वीकली शेड्यूल जो है वो रहता है। इसमें हम कॉम्प्रिहेंसिवली सारे टॉपिक्स को कवर करते हैं, including I R, security, history, economics, current affairs. तो बहुत ही बेनिफिशियल है और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आप देख सकते हैं। ठीक है, शेड्यूल का बेनिफिट ये रहता है कि आपको टाइमली आपको पता रहेगा कि किस टाइम कौन सा वीडियो आपको मिलना है। तो फ्रेंड्स, आज जो हम आपसे बात करने वाले हैं अभी, तो सिक्योरिटी की हम यहाँ पर बात करेंगे। और सिक्योरिटी में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट जो चीज़ है, unlawful activities prevention amendment act two thousand nineteen, parliament ने इसको पास किया था अराउंड जुलाई मंथ में, और अगस्त में प्रेसिडेंट के अप्रूवल के बाद ये एक्ट जो है फंक्शनिंग में आ चुका है। Very important act it is, और इस पे U P S C already mains में भी आपके क्वेश्चन पूछ चुका है। तो ये कई बच्चे गलतफहमी एक बना लेते हैं कि क्योंकि ये एक बार mains में पूछा जा चुका है या एक बार प्री में पूछा जा चुका है तो इसकी रेलिवेंस खत्म हो गई और इसको बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं। तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ऐसा नहीं है, because terrorism जो आपका टॉपिक है, या मैं बात करूँ इंटरनल सिक्योरिटी की, ये आपका सिलेबस का पार्ट है। ठीक है, और आपके लिए अगर कोई भी क्वेश्चन आता है इंटरनल सिक्योरिटी से रिलेटेड या टेररिज्म से रिलेटेड, तो आप इजीली अपने जो है इन ऐसे एक्ट्स के जो है रेफरेंस पॉइंट्स यूज कर सकते हैं। क्योंकि एज एन एडमिनिस्ट्रेटर जब आपको डिसीजन लेना होता है, कुछ भी लेना होता है, तो आप देखेंगे कि टेररिज्म देश में अगर बढ़ रहा है तो किस वजह से बढ़ रहा है, क्योंकि हमारे पास एक्ट तो पहले से है, फिर टेररिज्म क्यों बढ़ रहा है। तो आप देखने की कोशिश करोगे कि क्या ऐसे कोई प्रोविजंस हैं जो ये पर्टिकुलर एक्ट जो है वो एड्रेस नहीं कर रहा, और अगर ऐसे कोई प्रोविजंस होंगे जो आप इसमें डाल सकते हो जिससे टेररिज्म को बेटर कंट्रोल किया जाए, इसीलिए तो हम अमेंडमेंट्स लेकर आते हैं। तो आपके mains पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और आपने वो गलती नहीं करनी कि हम इसे इग्नोर कर देते हैं क्योंकि ये पेपर में पूछा जा चुका है। हाँ, मैं ये मानता हूँ कि चांसेस कम है कि आप डायरेक्टली आपसे अमेंडमेंट के ऊपर सवाल पूछें, जो आपका दो हज़ार बीस में जो बच्चे mains देंगे या prelims देंगे, तो डायरेक्ट सवाल पूछे जाने के चांसेस कम है, बट एज अ रेफरेंस आप हमेशा इसको यूज कर सकते हो। ओके, तो चलिए सबसे पहले बैकग्राउंड थोड़ा सा समझ लेते हैं। आपका जो अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट आया था, ये कौन से साल में आया था? अभी मैं इस अमेंडमेंट एक्ट की बात नहीं करूंगा, जो ओरिजिनल एक्ट था। तो ओरिजिनल एक्ट आपका आया था वो आया था आपका नाइनटीन सिक्सटी सेवन में। और इसका बैकग्राउंड क्या था, देखिए चाइना के साथ हमारी लड़ाई हो चुकी थी, चाइना वॉर हो चुका था, नाइनटीन सिक्सटी फाइव वॉर हो चुका था, ठीक है। तो हमें ऐसी एक एक्ट की जरूरत थी जो अनलॉफुल एक्टिविटीज को प्रिवेंट कर सके। उसके अलावा अगर आप देखें उस समय में डी एम के जो पार्टी थी जो कंटेस्ट कर रही थी तमिलनाडु में, तो उनके मैनिफेस्टो में एक बड़ा ही विचित्र सा जो पॉइंट था वो था कि they wanted to secede from India, ठीक है, वो हिंदुस्तान से अलग होना चाहते थे। ये उन्होंने अपने पॉइंट अपने मैनिफेस्टो में, इलेक्शन मैनिफेस्टो में दिया था कि अगर हम जीत जाएंगे तो हम हिंदुस्तान से अलग हो जाएंगे। तो आप समझ सकते हैं कि इस तरह के एक्ट की जो है जरूरत बढ़ गई थी। और अनलॉफुल वर्ड, अगर आप इस वर्ड के ऊपर फोकस करें तो unlawful word is a very broad meaning, ठीक है। कुछ भी अनलॉफुल अगर होता है तो आप उसको इस एक्ट के दायरे में लेकर आ सकते हो, ठीक है। इसी वजह से यहां पर ये अनलॉफुल वर्ड जो है इस एक्ट में डाला गया था। और हम सब जानते हैं कि नाइनटीन सिक्सटी सेवन के अराउंड नक्सलिज्म जो है वो भी काफी ज्यादा बढ़ रहा था ईस्टर्न रीजन में, तो इसी वजह से act was required to stop all such activities. अब सिक्सटी सेवन में ये एक्ट बना, जैसे कि मैंने आपको बताया कि एज एन एडमिनिस्ट्रेटर आपको देखना है कि कहां पर प्रोविजंस जो है वो थोड़े से गड़बड़ है और उन प्रोविजंस को सुधारना है या को और कौन से नए प्रोविजंस ऐड करने हैं। तो टाइम टू टाइम आपके इस एक्ट में जो नाइनटीन सिक्सटी सेवन का ओरिजिनल एक्ट था, इसमें टाइम टू टाइम जो है प्रोविजंस ऐड किए गए, ठीक है। हम उसका अब एक ब्रीफ आइडिया लेते हैं कि कब क्या इसमें एवोल्यूशन हुआ। तो अब हम डिस्कस करेंगे इसका एवोल्यूशन। एवोल्यूशन तो अगर मैं बात करूं, सबसे पहले जो इसमें अमेंडमेंट हुई वो थी आपकी दो हज़ार चार में, ठीक है। दो हज़ार चार में इस एक्ट को अमेंड किया गया और कुछ नए प्रोविजंस इसमें डाले गए, जिस जिनमें से एक ये था that the act criminalized the raising of fund for terrorist activities। अगर कोई भी टेररिस्ट एक्टिविटी के लिए फंड्स को रेज कर रहा है तो उसको भी टेररिस्ट एक्ट में डाल दिया गया। उसके अलावा अगर टेररिज्म से, टेररिस्ट एक्टिविटीज से कोई भी पैसा आता है तो उस पैसे को भी इन्होंने कहा, क्या कहा कि हम उस पर रोक लगा देंगे, उसको होल्ड कर लेंगे, उसको आगे नहीं जाने देंगे। तीसरा, इसने ये भी बोला कि आप डायरेक्टली अगर किसी टेररिस्ट एक्टिविटी में इन्वॉल्व नहीं हो, पर जिस टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन ने उस टेररिस्ट एक्टिविटी को अंजाम दिया है, अगर आप उसके मेंबर भी हो तब भी जो सरकार है वो आपको पकड़ सकती है, ठीक है। तो ये दो हज़ार चार के प्रोविजंस तीन इसमें डाल दिए गए थे, ठीक है। तो आप नोट डाउन कर सकते हैं अगर आप कुछ लोग लिखना चाहें। Number one, it criminalised raising of funds for terrorist acts. Okay. Number two, holding proceeds of terrorism.
And number three was membership of terrorist organizations. If a person is a member of terrorist organization, he can also be penalized. Okay, चलिए इसके बाद जो फर्दर इसकी अमेंडमेंट आई वो आपके दो हज़ार आठ में आई, दो हज़ार आठ में। और दो हज़ार आठ में अमेंडमेंट आने का बैकग्राउंड क्या था आपका, छब्बीस ग्यारह, जो आपके ताज होटल और मुंबई अटैक्स जो हुए थे उसके बैकड्रॉप में ये अमेंडमेंट इंट्रोड्यूस की गई, ठीक है। तो सबसे पहले तो जो फंड्स की जो डेफिनेशन थी उसको एनलार्ज कर दिया इस एक्ट ने, ठीक है। और तरह के फंड्स जो है टेररिस्ट एक्टिविटीज से रिलेटेड उसको यहाँ पर इंक्लूड कर दिया गया। Definition of funds was enlarged, definition of funds enlarged, okay. उसके बाद उसके अलावा इसने क्या किया, डेफिनेशन ऑफ प्रॉपर्टी को जो है वो एक्सपैंड कर दिया, ठीक है। जो भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं या जो इंडिया में टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन में इन्वॉल्व हैं उनकी प्रॉपर्टी को कैसे जो है जब्त किया जाए वो सब इसमें यहाँ पर इन्होंने इंक्लूड कर दिया। तो प्रॉपर्टी की डेफिनेशन को एनलार्ज कर दिया गया। और यहाँ पर इंडिया ने एक और इंटरनेशनल कन्वेंशन को भी इंक्लूड कर लिया इसमें, that was International Convention for the Suppression of Financing of Terrorism. International Convention, International Convention for the suppression of financing of terrorism, for the suppression of financing of terrorism. Alright, तो देख रहे हैं कि आप फंड्स गैदर करना जो है ज्यादा से ज्यादा मुश्किल बनाने की यहाँ पर सरकार कोशिश कर रही है। इसके अलावा इस दो हज़ार आठ की अमेंडमेंट ने एक नया सेक्शन इंक्लूड किया जो था आपका सेक्शन इक्यावन ए, सेक्शन इक्यावन ए, ये नया एक सेक्शन इसमें इंक्लूड किया गया। और इस सेक्शन से यू एन एस सी के दो रेजोल्यूशन जो टेररिज्म को ही जो है कंसर्न करते हैं, that is resolution one two six seven and resolution one three seven three, ठीक है, resolution one two six seven and one three seven three, इन दो रेजोल्यूशंस को इंडिया ने पास कर दिया, ठीक है। तो ये तीन अमेंडमेंट्स जो है आपके इंट्रोड्यूस किए गए थे दो हज़ार आठ के एक्ट से। इसके अलावा जो आपके टाडा और पोटा एक्ट जिनको रिपील कर दिया गया था दो हज़ार के बिगनिंग में ही, तो इन एक्ट्स के कुछ प्रोविजंस को भी यूएपीए में जगह दी गई, जैसे कि आप नॉन बेलेबल ऑफेंसेस हो गए, ठीक है, लॉन्ग कस्टडी पीरियड हो गया, तो इन सब चीजों को इस एक्ट में डाला गया। तो समझ गए। अब यहाँ पर अगर आप देखें इस जो सारी चीजें मैंने बोर्ड पर लिखी हैं तो ये आपको एक पिक्चर क्रिएट करके देती है एवोल्यूशन ऑफ यूएपीए की, ठीक है। इस तरह से जो आपका यूएपीए एक्ट है जो नाइनटीन सिक्सटी सेवन में इंट्रोड्यूस किया गया था वो इवॉल्व हुआ। अब हम बात करते हैं टू थाउजेंड ट्वेल्व की अमेंडमेंट्स की। टू थाउजेंड ट्वेल्व में मेजर अमेंडमेंट्स ज्यादा नहीं हुई, इस दो हज़ार बारह की अमेंडमेंट में ये बोला गया, अगर अब मैं बात करूं यहां पर एवोल्यूशन की ही, दो हज़ार बारह अमेंडमेंट, तो इस पे बात कर दी गई उन सब क्राइम्स की भी जो कंट्री की इकोनॉमिक सिक्योरिटी को थ्रेटन करती हैं। इकोनॉमिक सिक्योरिटी, इकोनॉमिक सिक्योरिटी को अगर कोई चीज थ्रेटन करती है तो उसको भी अब यहां पर इंक्लूड कर दिया गया, इकोनॉमिक सिक्योरिटी। क्लियर है? तो एक आप समझ सकते हैं कि कितना वाइड इस एक्ट को शुरू से ही सरकार बनाने की कोशिश कर रही है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि अगर इस देश में अब economic security is a very important point, अगर आपकी इकोनॉमी को कोई हर्ट करता है डायरेक्टली तो आपके देश में, पूरी देश में आपके इफेक्ट आएगा, समझ रहे हो? तो इसी वजह से economic security was an important point यहां पर ये यूज किया गया। चलिए अब बात करते हैं हमारी दो हज़ार उन्नीस के अमेंडमेंट्स की। अगर आप यहां से कुछ भी नोट करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप इसको नोट कर सकते हैं। ओके, चलिए दो हज़ार उन्नीस में मेजरली फोर अमेंडमेंट वर इंट्रोड्यूस्ड, चार अमेंडमेंट्स जो हैं इस एक्ट में लेकर आई गई। वो चारों अमेंडमेंट्स मैं आपके साथ एक एक करके डिस्कस करूंगा। अब पहले UAPA एक्ट में क्या होता था, सेंट्रल गवर्नमेंट किसी ऑर्गेनाइजेशन को as a terrorist organisation declare कर सकती थी, ठीक है, और उसके लिए पहले ministry of home affairs central government को रिकमेंड करती थी उन पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशंस के नाम, और उसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट उसको as a terrorist organisation declare कर सकती थी। लेकिन अब अमेंडमेंट के बाद इस एक्ट में क्या फीचर इंट्रोड्यूस किया गया कि even an individual can be declared as a terrorist. ठीक है, जरूरी नहीं है कि आपको पूरी की पूरी एक ऑर्गेनाइजेशन को ही टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर करना है, but you can even declare a individual. ठीक है, तो सबसे पहला पॉइंट यहां पर क्या था, an individual can be individual can be declared a terrorist. ठीक है, इंडिविजुअल को आप टेररिस्ट डिक्लेयर कर सकते हैं। क्लियर? अब इसके लिए बहुत सारे क्रिटिसिज्म भी हुए। अगर मैं बात करूं इस अमेंडमेंट एक्ट में, अगर सबसे ज्यादा कंट्रोवर्सी जिस पॉइंट ने क्रिएट की वो था ये इंडिविजुअल को टेररिस्ट डिक्लेयर करने वाला पॉइंट। तो इसमें ऑपोजिशन पार्टीज ने अपने पॉइंट्स दिए और सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपना स्टैंड भी दिया। तो हम दोनों की बात कर लेते हैं कि ऑपोजिशन व्यूज इसमें क्या थे और सेंट्रल गवर्नमेंट का इसमें क्या जस्टिफिकेशन था।
जो ऑपोजिशन पार्टीज थी उन्होंने ये बोला कि देखिए अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन डिक्लेयर कर देते हैं और बाद में आपको पता चलता है कि वो आपसे गलती हो गई थी और that is not a organisation which is involved in terrorist activities, तो आप उसका नाम हटा देते हैं, चलो कोई बात नहीं, इतना डैमेज नहीं हुआ। बट आप किसी इंडिविजुअल का नाम अगर एज अ टेररिस्ट डिक्लेयर कर देते हैं, बाद में उसका नाम भी हटाया जा सकता है, that individual can put an appeal, ठीक है, और उसके बाद अगर वो प्रूफ कर दे तो उसका नाम भी हटाया जा सकता है। बट अगर आप एक बार एक इंडिविजुअल को टेररिस्ट डिक्लेयर कर देते हो तो आप उसकी लाइफ भर के लिए जो इमेज है वो खराब कर देते हो। उसको कहीं नौकरी नहीं मिलेगी, उसको कोई रेंट पे घर नहीं देगा, उसके दोस्त नहीं बनेंगे। It is equivalent to civil death. अगर मैं बात करूं, कई क्रिटिसाइजर्स ने इस यहाँ पर टर्म यूज की सिविल डेथ। एक तरह से आप उसको सिविल डेथ दे रहे हो, आप उसके फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो वायोलेट कर रहे हो यहाँ पर, ठीक है। तो ये इसका एक बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म जो है हुआ कि आप उसका जिंदगी भर के लिए उसको जीना मुश्किल कर दोगे। और अगर जो आप देख रहे हैं कि इंडिया में पॉलिटिक्स बहुत ज्यादा होता है, अब अगर कोई पॉलिटिकल गेन्स के लिए इस तरह के प्रोविजंस को यूज करता है स्पेसिफिकली स्टेट्स के अंदर, ठीक है, तो इंडिविजुअल बेचारा पकड़ा गया, उसको आपने डाल दिया, बाद में अगर वो बेगुनाह प्रूफ हो भी गया और उसका नाम लिस्ट में से बाद में हटा भी दिया गया, लेकिन फिर भी उसका जो है लाइफ टाइम के लिए आपने जो है नाम खराब कर दिया। तो ये सबसे ज्यादा जो है कंट्रोवर्शियल पॉइंट था। लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसमें अपने रीजंस दिए। सेंट्रल गवर्नमेंट का ये कहना था कि देखिए क्राइम जो है वो इंडिविजुअली कंडक्ट करता है, ठीक है, एक इंडिविजुअल ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट होता है और इंडिविजुअली क्राइम करता है, तो हमें इंडिविजुअल को अगर क्रिमिनल घोषित करना है तो वो जरूरी है टेररिज्म को रोकने के लिए। दूसरा पॉइंट यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने दिया कि हम ऑर्गेनाइजेशंस को टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस डिक्लेयर तो कर देते हैं, पर वो ऑर्गेनाइजेशंस फिर करती क्या है, वो अपना नाम बदल लेती हैं, ठीक है, सैंक्शन से बचने के लिए, और फिर हमारी जो सारी कोशिश है वो पानी पानी हो जाती है। तीसरा पॉइंट यहाँ पर आ, सरकार ने ये कहा कि जितने भी डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो भी ये प्रोविजन रख रहे हैं। उन्होंने एग्जाम्पल लिया कि यूनाइटेड स्टेट्स का उन्होंने एग्जाम्पल दिया कि आप यू एस को देखिए, वो भी तो यहाँ पर प्रोविजन रखकर बैठा है कि इंडिविजुअल को टेररिस्ट डिक्लेयर कर सके, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पर सेंटर ने एक और एग्जाम्पल दिया कि जो अब टेररिस्ट एक्ट्स ज्यादा बढ़ रहे हैं, वो आपने एक टर्म सुनी होगी लोन वुल्फ अटैक्स, ठीक है, लोन वुल्फ अटैक्स जो है वो बढ़ रहे हैं और ऐसे अटैक्स को रोकने के लिए हमें इंडिविजुअल को टेररिस्ट जो है डिक्लेयर करना पड़ेगा। तो ये था इसका पहला प्रोविजन। ओके, सेकंड प्रोविजन क्या था? सेकंड क्या अमेंडमेंट हुई? Second amendment was related to seizure of property.
Second amendment was related to seizure of property. अब इस सीजर ऑफ प्रॉपर्टी में क्या बोला गया कि पहले क्या होता था, दो हज़ार उन्नीस के अमेंडमेंट से पहले अगर इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को कोई प्रॉपर्टी सीज करनी है किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन या टेररिस्ट से रिलेटेड, तो उसको डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस का परमिशन लेना पड़ता था और उस समय बहुत ज़्यादा डिले हो जाया करता था। लेकिन अब यहाँ पर अमेंडमेंट लाकर इन्होंने ये बोला कि अगर कोई एन आई ए का ऑफिसर इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है तो उसे डी जी पी की परमिशन, स्टेट के जो डी जी पी है उसकी परमिशन लेने की जरूरत नहीं है। He just needs the permission of D G of N I A, director general of N I A की वो परमिशन लेगा और यहाँ पर प्रॉपर्टी सीज कर सकता है। तो जो रेड टेपिज्म है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। इसके बाद जो थर्ड प्रोविजन इसमें इंक्लूड किया गया that was related to investigating officer. Now what was here, पहले क्या होता था कि सिर्फ आपका जो डेप्यूटी एस पी के रैंक का या ए सी पी रैंक के जो लोग थे वो ही सिर्फ इन्वेस्टिगेट कर सकते थे टेररिस्ट एक्टिविटीज में। पर यहाँ पर इन्होंने एक प्रोविजन अब ऐड कर दिया कि एन आई ए में इंस्पेक्टर रैंक के ऑफिसर या उनसे ऊपर जो ऑफिसर्स हैं वो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर एक्ट कर सकते हैं। तो इसका बेनिफिट क्या होगा, जो आपका ह्यूमन रिसोर्स है, जो आपका एच आर है, वो इंप्रूव हो जाएगा। ठीक है, अब हम हमेशा देखते रहते हैं कि हिंदुस्तान में डिपार्टमेंट्स में सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है एक वो ह्यूमन रिसोर्स की है, तो वो ह्यूमन रिसोर्स की प्रॉब्लम जो है आप यहाँ पर इजीली उसको सॉल्व कर सकते हो। ओके, जो फोर्थ प्रोविजन इन्होंने किया, fourth provision was insertion of a scheduled treaty. अब क्या होता है किसी भी एक्ट में ना, और ये सिर्फ UAPA की बात नहीं है, कोई भी टेररिज्म रिलेटेड या इकोनॉमिक ऑफेंसेस रिलेटेड अगर आप एक्ट्स देखेंगे तो उसमें सरकार क्या करती है कि कोई इंटरनेशनल ट्रीटी है या कोई इंटरनेशनल लॉ है या कोई डोमेस्टिक लॉ ही है दूसरा, तो उसके पॉइंट्स भी इंसर्ट कर देती है। तो वैसे ही यहाँ पर भी एक शेड्यूल्ड ट्रीटी को जो है सरकार ने इंसर्ट कर दिया, and that is convention for suppression of acts of nuclear terrorism.
Uh, is very similar to close.
Convention for
Not close you will have multiple questions. And in
suppression of acts of nuclear terrorism. ठीक है, तो इस एक ट्रीटी को भी सरकार ने अपने UAPA Amendment Act दो हज़ार उन्नीस के थ्रू ऐड कर दिया। क्लियर है? तो ये मेजर चार जो थी इसकी अमेंडमेंट्स थी, और इन चारों अमेंडमेंट्स के बेनिफिट्स क्या होंगे। एक तो देखिए, अब इंडिविजुअल अगर हम टेररिस्ट की बात करते हैं तो सरकार ने जैसे बोला कि लोन वुल्फ अटैक्स को टैकल करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। सीजर ऑफ प्रॉपर्टी, इससे रेड टेपिज्म कम होगा। इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर जो है अगर इंस्पेक्टर रैंक का रहेगा तो इससे जो डेफिशिएंसी इन ह्यूमन रिसोर्सेज है हमारे पास उसको हम कम कर पाएंगे। और ये इंसर्शन ऑफ शेड्यूल्ड ट्रीटी के डालने से जो न्यूक्लियर टेररिज्म है उसको यहाँ पर सरकार जो है टैकल करने की कोशिश कर रही है। तो ये थे इसके चार अमेंडमेंट्स। अब इसके जो है क्रिटिसिज्म भी है, मैंने आपको बताया कि कहाँ किन पॉइंट्स पर क्रिटिसिज्म हुआ। इसके अलावा और क्या क्रिटिसिज्म था इंडिविजुअल फ्रीडम के अलावा, और क्या क्रिटिसिज्म था? एक क्रिटिसिज्म बोला जाता है that it is against the judicial prudence, ठीक है, जुडिशियल प्रूडेंस के अगेंस्ट है। ऐसा क्यों बोला गया? क्योंकि केरला वर्सेस रमीफ एक केस हुआ जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला कि आप किसी को पेनलाइज नहीं कर सकते अगर वो किसी अनलॉफुल ऑर्गेनाइजेशन का सिर्फ मेंबर है, ठीक है। हमने तो देखा कि सरकार ने अपनी पिछली अमेंडमेंट्स में ये बोल दिया कि अगर आप किसी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर भी हैं तब भी आपको जो है पेनलाइज कर सकती है सरकार, पर सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट के तो ये बिल्कुल अगेंस्ट है, ठीक है। ऐसे ही प्रोविजंस जो है अक्सर इस एक्ट को बदनाम करते आए हैं, क्योंकि आपका जो अगर आप देखें जो आपका अनलॉफुल एक्ट है इसमें क्या बोला गया है,
कोई भी क्वेश्चन कर सकते हैं, तो तो अगर हम यहाँ पर
इसमें टेररिज्म की जो वेग डेफिनेशन दी गई है that is the major problem, ठीक है। क्योंकि अगर आप देखें रिसेंटली केसेस हुए थे कि अगर किसी के पास ऐसी लिटरेचर है, जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई नक्सल लिटरेचर कैरी कर रहा है या कोई नक्सल लिटरेचर लिख रहा है तो उसको भी जो है सरकार पकड़ सकती है। और इसी में एक केस भी हुआ था केरला में जिसमें फिर हाई कोर्ट के बेंच के डिसीजन के बाद एक व्यक्ति जिसको सिर्फ और सिर्फ लिटरेचर कैरी करने की वजह से सरकार ने गिरफ्तार कर लिया था, उसको दस लाख रुपए का कंपनसेशन दिया गया। तो इस तरह के जो प्रोविजंस हैं ये थोड़े से इस एक्ट में आपके जो है इनको थोड़ा टैकल करने की जरूरत है। और ए आर सी जो है आपकी जो सेकंड ए आर सी थी उसने भी कुछ ऐसे ही रिकमेंडेशंस जो है वो दिए थे। ओके, तो ये था आपका अनलॉफुल अमेंडमेंट एक्ट। इसके प्रोविजंस आप यूज कर सकते हैं, मल्टीपल जगहों पे आपके यूज हो सकते हैं। prelims में भी यहाँ से सवाल बनकर आ सकता है, mains में तो आप इसको यूज कर ही सकते हैं, एथिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था आपके लिए U A P A। अगला सिक्योरिटी का जो लेक्चर होगा उसमें हम फिर से कुछ नया सीखने की कोशिश करेंगे। तब तक आप प्लीज पढ़ते रहिएगा। और prelims अब दो हज़ार बीस ज़्यादा पास नहीं है, और जिन बच्चों ने mains दिया हुआ है दो हज़ार उन्नीस का वो ज़्यादा स्ट्रेस मत लें, अपना आगे के लिए तैयार रखें अपना जो भी है। अगर आपका mains क्लियर होता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं होता तो दिल छोटा नहीं करना और आगे की तैयारी हमें अच्छे से अभी से करनी शुरू कर देनी है, ठीक है। और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको रेगुलर इन ऐसी वीडियोस के अपडेट्स मिलते रहें। अगर कोई सजेशन है, कोई रिकमेंडेशन है या कुछ पूछना चाहते हैं तो आप ऑलवेज कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हैं, जवाब आपको जल्दी से जल्दी दे दिए जाएंगे। So thank you very much, all the best and bye bye.
दस क्वेश्चन एंड पाँच से सात मिनट हमें लगने चाहिए।